फिर से सभी को नमस्ते। आज के इस वीडियो का टॉपिक आप सब समझ गए होंगे मेरा वीडियो का थंबनेल और मेरा वीडियो का टाइटल देखकर। तो आज का इस वीडियो में हम बात करने वाला है राजीव गांधी यूनिवर्सिटी के कॉमन entrance टेस्ट के एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। जैसे कि बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेज किया और मुझे रिक्वेस्ट किया कि राजीव गांधी यूनिवर्सिटी का जो कॉमन entrance टेस्ट होता है उसका एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बता बताइए करके बहुत सारे लोग मुझे कहा, रिक्वेस्ट किया। तो मैंने भी सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो तो बनना चाहिए ताकि अभी के वाला को भी हेल्पफुल हो जाए और बाद में जो आने वाला फ्यूचर में जूनियर्स लोग होगा उन्हें भी हेल्प हेल्प मिल जाए। तो आज इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो उससे पहले मैं इस वीडियो शुरू करने से पहले मैं सभी से कहूँगा, अगर मेरा स्क्रीन पे जो भी आपको दिखाई मिल रहा है वो जो क्लियर नज़र नहीं आ रहा है तो आप सबसे पहले अपना वीडियो का किसी भी स्क्रीन पे टच कीजिए। उसके बाद आपको राइट टॉप साइड पे एक थ्री डॉट देखने को मिलेगा, वहाँ पे क्लिक कीजिए और क्वालिटी पे क्लिक करके आप वीडियो का क्वालिटी को बढ़ा लीजिए ताकि आपको क्लियर से जो भी स्क्रीन में शो कर रहा है वो नज़र आ जाए। तो मेन टॉपिक पे आ जाते हैं। मेन टॉपिक ये था कि एग्ज़ाम पैटर्न हम बात करने वाला था। हमेशा राजीव गांधी यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलने मिलने के लिए सबसे पहले entrance एग्ज़ाम देना पड़ता है। हालांकि लास्ट ईयर यानी कि 2020 का जो सेशन था उसमें entrance नहीं था, वहाँ पे merit basis plus merit plus viva conduct किया गया था। और इस बार भी ऐसे ही होगा ऐसे भी बात नहीं है, इस बार entrance ही होगा ऐसे भी बात नहीं, हम कुछ नहीं कह सकते इस बार entrance होगा या मेरिट प्लस वाइवा होगा। तो बेहतर यही होगा कि हम सब अभी से रेडी करके रखें entrance के लिए। तो जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो, तो आप आशा करूंगा कि आप सबको नज़र आ रहा होगा, क्लियर होगा। जैसे कि RGU का जो कॉमन entrance टेस्ट होता है उस, उसका एग्ज़ाम पैटर्न में कुछ इस तरह का चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। आपका क्वेश्चन पेपर जो सेट किया जाएगा हंड्रेड क्वेश्चन का, और हंड्रेड क्वेश्चन का हंड्रेड मार्क्स का होगा, एक क्वेश्चन का एक मार्क्स होगा। उसके बाद उसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगा। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, नेगेटिव मार्किंग भी होगा। एक क्वेश्चन अगर आप गलत करता है तो उसका नेगेटिव मार्किंग होगा zero point two five marks deduct किया जाएगा। अगर आपने एक क्वेश्चन गलत किया तो आपका आ, सही करने वाला क्वेश्चन का मार्क्स से पर क्वेश्चन का 0.25 का मार्क डिडक्ट किया जाएगा। तो उस उसे याद रखना, नेगेटिव मार्किंग होगा। और एग्ज़ाम क्वेश्चन जो किस तरह से सेट किया जाएगा बोलने से, यहाँ पे आप जो सब्जेक्ट सब्जेक्ट नेम कुछ देखने को मिल मिल रहा होगा, तो आपका क्वेश्चन जो इन सारे चीज़ों से मिला के आपका क्वेश्चन जो सेट किया जाएगा। आपका क्वेश्चन में कुछ सेक्शन रहेगा लैंग्वेज एबिलिटी का, कुछ सेक्शन जो रहेगा रीजनिंग का, और कुछ सेक्शन जो रहेगा जनरल अवेयरनेस का, और कुछ सेक्शन जो रहेगा आपको मैथमेटिकल एप्टीट्यूड का, और कुछ सेक्शन रहेगा एनालिटिकल स्किल्स का। जैसे कि जब भी हम एग्ज़ाम देता है तो वहाँ पे section A, section B, section C करके होता है। तो उसी तरह आपका जो RGU का entrance टेस्ट में भी ऐसे ही कुछ section A, B, C, D करके होगा। सेक्शन नहीं भी देगा फिर भी इन सारे चीज़ें का मिलावट करके आपका क्वेश्चन जो सेट किया जाएगा। तो उस चीज़ को आपको याद रखना है। तो ये एक चीज़ हो गया, जैसे कि ये जो फॉर एमए के लिए हो गया और एमबीए के लिए, एमसीए, एमएसडब्ल्यू ये सब के लिए होगा ये सब जो। उसके बाद आ, कुछ इस तरह से भी हो सकता है, जैसे कि आप मेरा स्क्रीन पे देख सकते हो। थोड़ा पहले वाला वो ऐसे टाइप का भी हो सकता है और ये वाला टाइप का भी हो सकता है आपका क्वेश्चन। अगर ये वाला टाइप होता है बोलने से आपका 25 मार्क्स का जो language ability, reasoning, general awareness, aptitude, analytical skills, ये सबसे जो एक दो एक दो क्वेश्चन उठा के आपका 25 क्वेश्चंस यहाँ से उठा के आपका वहाँ आएगा और 25 क्वेश्चन का 25 मार्क्स का आएगा। उसके बाद आपको कंसर्न सब्जेक्ट, आपका जो कंसर्न सब्जेक्ट है वहाँ से आपको 75 क्वेश्चन आएगा और 75 क्वेश्चन का 75 मार्क्स आएगा। तो टोटल मिला के हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन कंपलसरी आएगा और 100 मार्क्स कंपलसरी होगा और नेगेटिव मार्किंग कंपलसरी होगा। एक क्वेश्चन गलत करने पर आपका मार्क्स से डिडक्ट किया जाएगा 0.25 मार्क्स, ये नोट कर लीजिए। तो कंसर्न सब्जेक्ट का उसमें अगर आपको कंफ्यूजन है तो मैं बता दूं, कंसर्न सब्जेक्ट में जैसे कि आप जो RGU में आप हिस्ट्री के लिए आप फॉर्म फिल किया है तो हिस्ट्री का सब्जेक्ट में आप entrance टेस्ट को दे रहे तो कंसर्न सब्जेक्ट में आपका हिस्ट्री का चीज़ें ही पूछा जाएगा और वहाँ पे कुछ अलग चीज़ नहीं पूछेगा। उसके बाद जो language ability, reasoning, general awareness, aptitude, analytical skills, ये सब भी मिलावट करके आपका क्वेश्चन जो सेट किया जाएगा। तो आपका एग्ज़ाम पैटर्न जो कुछ इस तरह से होगा, तो इस चीज़ को आप याद याद कर लीजिए। उसके बाद मेरा पास एक क्वेश्चन पेपर है जो राजीव गांधी यूनिवर्सिटी का कॉमन entrance टेस्ट का, लेकिन ये जो है एंथ्रोपोलॉजी एंथ्रोपोलॉजी डिपार्टमेंट का है और ये जो 2017 का है, फिर भी ये आइडिया के लिए आप सब देख सकते हो। तो यहाँ पे क्वेश्चन पेपर का सबसे पहले यहाँ पे क्या है, इंस्ट्रक्शन दिया गया है। इंस्ट्रक्शन में पूरा यहाँ मेंशन किया गया है आपका हंड्रेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि एमसीक्यू होगा, एक क्वेश्चन का एक मार्क करके होगा। उसके बाद यहाँ चार नंबर पे आप देख सकते हो negative marking for wrong answer, यहाँ पे zero point two five mark for every incorrect answer. तो यहाँ पे बहुत सारा इंस्ट्रक्शन दे के रखा हुआ है और यहाँ पे सेक्शन वाइज डिवाइड करके तो नहीं रखा है, फिर भी मैं बिलीव करता हूँ कि यहाँ पे जैसे मैंने आपको एग्ज़ाम पैटर्न का बारे में बताया था, क्वेश्चन जो कैसे मिलावट करके आएगा वैसे बताया था, यहाँ पे भी वैसे ही होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन आ चुका है। तो यहाँ पे ऐसे हर क्वेश्चन का चार ऑप्शन होगा, उनमें से कोई एक आंसर होगा। तो ऐसे करके यहाँ पे ढेर सारे दे के रखा हुआ है, आप सब पढ़ पा रहे तो देख सकता है। तो यहाँ पे पूरा मिलावट करके आया है। तो यहाँ पे मैथमेटिक्स भी आके आया है, फिल इन द ब्लैंक भी है, यहाँ पे ढेर सारे चीज़ आया है। तो ये बस आपको Demo के लिए मैंने शो किया है। तो मैं आप सभी को ये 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 रिक्वेस्ट करूँगा कि आपको अगर ये सब जो मेरा पास कुछ 2017 2018 का कुछ क्वेश्चन पेपर है entrance एग्ज़ाम का, RGU का entrance एग्ज़ाम का, अगर आपको उसका पीडीएफ चाहिए बोलने से आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पे मेरा Telegram चैनल का लिंक आपको मिलेगा। तो उस लिंक पे क्लिक करके आपको पहले Telegram एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, आपका Telegram अकाउंट खोलना है, वो भी एक व्हाट्सएप व्हाट्सएप की तरह है। तो आपको खोल के क्या करना है, वहाँ पे मेरा चैनल है Gyamar Max चैनल करके आपको मिलेगा, आप सर्च करने से भी मिल जाएगा। तो उसको देख के वहाँ पे आप क्या करना है, Subscribe कर लेना है। Subscribe करना बिल्कुल फ्री है। तो मैं उस चैनल पे Telegram चैनल, मेरा Telegram चैनल है, वहाँ पे मैं जितना भी ये जो क्वेश्चन पेपर है उसका पीडीएफ मैं वहाँ पे डाल दूँगा।
तो आप सबसे पहले प्ले स्टोर में जाइए और Telegram एप्लीकेशन डाउनलोड करके अपना अकाउंट खोल लीजिए। खोलने के लिए आपको कोई पैसा नहीं चाहिए, फ्री है। और आप अकाउंट खोलने के बाद मेरा चैनल को Subscribe कर लीजिए। Subscribe करना बिल्कुल फ्री है और आपको मेरा जितना भी वीडियोस अपलोड करके मैं लिंक वहाँ पे डालता रहता हूँ, तो आपको लिंक का नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा और कुछ कुछ पीडीएफ का वो सब आपको वहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद आपको मेरा वीडियोस पसंद है, मेरा वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगता है और आपको मुझे कुछ कंट्रीब्यूट करना है तो आप मेरा चैनल का नीचे पे एक ज्वाइन बटन देखने को मिलेगा, वहाँ पे आप क्लिक करके आप मुझे कुछ भी कंट्रीब्यूट कर सकता है, जब भी चाहे आप मुझे कंट्रीब्यूट कर सकते हो। और अभी तक 75% लोग मेरा वीडियोस लगातार देखता रहता है लेकिन कोई Subscribe नहीं करता है। प्लीज़ Subscribe कर लीजिए। आपका Subscribe से क्या होता है कि मुझे मोटिवेशन मिलता है और भी मुझे वीडियोस बनाने का एनर्जी जो आता है उससे। और लाइक कमेंट करना तो ना भूले, उससे भी मुझे क्या होता है कि मोटिवेशनल मिलता है, यानी कि मोटिवेशन मिलता है। तो आज के लिए इतना ही और हम फिर मिलेंगे नए एक वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.